लेटेश अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत देए मन की बात में आप सबका स्वागत है कुछ दिन पहले देश ने एक ऐसी उपलब्दी हासिल की है जो हम सभी को प्रेणा देती हैं भारत के सामर्थ के प्रती एक नया विश्वास जगाती है आप लोग क्रिकेट के मैदान पर टीम इंडिया के किसी बैट्समेंट की सेंचुरी सुनकर खुश होते होंगे लेकिन भारत ने एक और मैदान में सेंचुरी लगाई है और वो बहुत विशेश है इस महेने पांच तारिक को देश में यूनिकॉन की संख्या सो के आंकडे तक पहुँच गई है और आपको दो पताई है एक यूनिकॉन यानि कम से कम साड़े साथ हजार करोड रुपिय का स्टार्ट अप इन यूनिकॉन का कुल वैल्यूएशन तीन सो तीस बिलियन डॉलर यानि 25 लाग करोड रुपियों से भी जादा है निश्चित रुप से ये बात हर भारतिय के लिए गर्व करने वाली बात है आपको यह जानकर विहरानी होगी कि हमारे कुल यूनिकॉन में से 44, 44 पिछले साल बने थे इतना ही नहीं इस वर्स के 3-4 महिने में ही 14 और नहीं यूनिकॉन बन गए इसका मतलब यह हुआ कि ग्लोबल पैंडिमिक के इस दौर में भी हमारे स्टार्ट अप्स, वेल्थ और वेल्यू क्रियेट करते रहे इंजियन यूनिकॉन्स का एवरेज एन्यूल ग्रोथ रेट USA, UK और अन्य कई देशों से भी जादा है एनालिस का तो यह भी कहना है कि आने वाले वर्सों में इस संख्या में तेज उछाल देखने को मिलेगी एक अच्छी बात यह भी है कि हमारे यूनिकॉन्स डावर्सिफाइंग है यह e-commerce, fintech, adtech, biotech जैसे कही खेत्रों में काम कर रहे है एक और बात जिसे मैं ज़्यादा एहम मानता हूँ वो यह है कि स्टार्ट अप्स की दुनिया न्यू इंडिया की स्पिरिक्ट को रिफ्लेक्ट कर रही है आज भारत का स्टार्ट अप एको सिस्टिम सिर्फ बड़े शहरों तक ही सिमित नहीं है छोटे छोटे शहरों और कस्पों से भी एंटर्प्रिनर सामने आ रहे हैं इससे पता चलता है कि भारत में जिसके पास इनोविटिव एडिया है वो वेल्थ क्रियेट कर सकता है साथियों देश की सफलता के पीशे देश की युवाशक्ति, देश के टैलेंट और सरकार सभी मिलकर के प्रयास कर रहे हैं हर किसी का योगदान है लेकिर इसमें एक और बात महत्वपूर्ण है वो है स्टार्ट अप बर्ड में राइट मेंटरिंग यानि सही मारदरशन एक अच्छा मेंटर स्टार्ट अप को नई उचायों तक ले जा सकता है वो फाउंडर्स को राइट डिसिजन के लिए हर तरह से गाइड कर सकता है मुझे इस बात का गर्व है कि भारत में ऐसे बहुत से मेंटर्स हैं जेनों ने स्टार्ट अप को आगे बढ़ाने के लिए खुद को समर्पिक कर दिया है स्रीधर वेंबू जी को हाली में पदमसम्मान मिला है पर खुद एक सफल एंटर्परिनर है लेकराबूरों ने दूसरे एंटर्परिनर को एंटरूम करने का भी बीड़ा उठाया है स्रीधर जी ने अपना काम ग्रामिन इलाके से शुरू किया है वे ग्रामिन युवाओं को गाओं में ही रहकर एक शेत्र में कुछ करने के लिए प्रोसाइट कर रहे हैं हमारे हाँ मदन पड़ाकी जैसे लोग भी हैं जिनोंने रूरल एंटर्परिनर्स को बढ़ावा देने के लिए 2014 में वन ब्रीज नाम का प्लेटफर्म बनाया था आज वन ब्रीज दक्षिन और पुर्वी भारत के पचतर से अधिक जीलों में मौजूद है इस से जुड़े नवहजार से अधिक रूरल एंटर्परिनर्स ग्रामिन उपभोगताओं को अपनी सेवाय उपलब्द करा रहे हैं मेरा शैनोई जी भी ऐसी एक मिसाल है वो रूरल, ट्राइबल और डिसेबल यूद के लिए मार्केट लिंक स्किल्ड ट्रेनिंग के ख्षेतर में उलेख दिये कार्य कर रही है मैंने यहां तो कुछ ही नाम लिए है लेकिन आज हमारे बीच मैंटर्स की कमी नहीं है हमारे लिए यह बहुत प्रसनता की बास है कि स्टार्ट अफ के लिए आज देश में एक पूरा सपोर्ट सिस्टिम तैयार हो रहा है मुझे विश्वास है कि आने वाले समय में हमें भारत के स्टार्ट अफ बुर्ड के प्रकति की नई उडान देखने को मिलेगी साथियों कुछ दिनों पहले मुझे एक ऐसी इंट्रेस्टिंग और अट्रेक्टिव चीज मिली जिसमें देश वास्चों की क्रेटिविटी और उनके आर्टिस्टिक टैलेंट का रंग भरा है एक उपहार है जिसे तमिल नाड़ी के तंजावूर के एक सेल्फ हेल्प ग्रूप ने मुझे बेजा है इस उपहार में भारतियता की सुगंध है और मात्रु शक्ति के आशिजवाद मुझ पर उनके इसने की भी जलक है यह एक स्पेशल तंजावूर डॉल है जिसे जी आई टैग भी मिला हुआ है मैं तंजावूर सेल्फ हेल्प ग्रूप को विशेश धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने मुझे स्थानिय संस्कृति में रचे बसे इस उपहार को भेजा वैसे साथियों यह तंजावूर डॉल जितनी खुपसूरत होती है उतनी ही खुपसूरती से यह महिला ससकते करण की नई गाथा भी लिख रही है तंजावूर में महिलाओं के सेल्फ हेल्प ग्रूप के स्टोर और कियोस्क भी खुल रहे हैं इसकी वेज़े से कितने ही गरीब परिवारों की जिंदगी बदर गई हैं ऐसे कियोस्क और स्टोर्स की सहायता से महिलाएं अब अपने प्रोडक्ट ग्रहकों को सीधे बेच पा रही हैं इस पहल को तार गईगल कई विनई पोरुद कल विरप्पन अंगारी नाम दिया गया है खास बात यह हैं कि इस पहल से 22 सेल्फ हेल्फ ग्रूप जुड़े हुए हैं आपको यह भी जानकर अच्छा लगेगा कि महिला सेल्फ हेल्फ ग्रूप महिला स्वयम सहायता समू के यह स्टोर तंजावूर में बहुत ही प्राइम लोकेशन पर खुले हैं इनकी देखरे की तुरी जिम्मेदारी भी महिलाएं उठा रही हैं ए महिला सेल्फ हेल्फ ग्रूप तंजावूर डॉल और ब्रोंज लैंप जैसे जी आई प्रोड़क के अलावा खिलोवने मेट और आर्टिफिशल ज्वैलरी भी बनाते हैं ऐसे स्टोर की वेज़े से जी आई प्रोड़क के साथ साथ हैंडी क्राप के प्रोड़क की विक्री में भी काफी तेजी देखने को मिली हैं इस मुहिम की वजह से न केवल कारीगरों को बढ़ावा मिला है बलकि महिलाओं की आबदनी बढ़ने से उनका स्थरक्तिकर्ण भी हो रहा है मेरा मन की बात के सुर्टाओं से भी एक आगर है आप अपने ख्षेत्रों में ये पता लगाएं कि कौन से महिला सेल्फ हेल्प ग्रूप काम कर रहे हैं उनके प्रोड़क्स के बारे में भी आप जानकरी जुटाएं और जादा से जादा इन उत्पादों को उप्योग में लाएं ऐसा करके आप सेल्फ हेल्प ग्रूप की आए बढ़ाने में तो मदद करेंगे ही आत्मन निर्भर्थ भारत भियान को भी गर्ति देंगे साथियों हमारे देश में कई सारी भाषाओं लीप्यां और बोलियों का सम्रुद खजाना है अलग-अलग शेत्रों में अलग-अलग पहनावा, खान-पान और संस्कृति ये हमारी पहचान है ये डाइवर्सिटी, ये विविदता, एक राष्ट के रूप में हमें अधिक ससक्त करती हैं और एक जूट रखती हैं इसी से जुड़ा एक बेहत प्रेरक उधार है, एक बेटी कलपना का, जिसे मैं आप सभी के साथ साजा करना चाहता हूँ उनका नाम कलपना है, लेनुगुन का प्रयास, एक भारत, स्रेष्ट भारत की सच्ची भावना से भरा हुआ है दरसल कलपना ने हाली में, करना टका में अपनी दस्वी की परिक्षा पास की है लेकिन उनकी सफरता की बेहत खास बात ये है, कि कलपना को कुछ समय पहले तक कनड़ा भाशा ही नहीं आते थी उन्होंने न सिर्फ तीन महने में कनड़ा भाशा सीखी, बलकि 92 नमबर भी मिला करके दिखाए आपको ये जानकर हैरानी हो रही होगी, लेकिन ये सच है और प्रेरणा भी देगी, कलपना मुल रुप से उत्राखन के जोसी मट की रहने वाली है वे पहले टीबी से पीडित रही थी, और जो फे तीसरी कक्षा में थी, तभी उनकी आँखों की रोशनी भी चली गई थी लेकिन कहते हैं न, जहां चाह, वहारा, कलपना बाद में मैसुरू की रहने वाली, प्रफेसर तारा मुर्ती के संपर्ग माई जिनोंने न सिर्व उन्हें प्रोसाइद किया, बलकि हर तरह से उनकी मदद भी की आज, वह अपनी महनत से हम सब के लिए एक उधारन बन गई हैं, मैं कलपना को उनके होंसले के लिए बधाई देता हूँ इसी तरह हमारे देश में कई ऐसे लोग भी हैं, जो देश की भासाई विविद्रा को मजबूत करने का काम कर रहे हैं ऐसे ही एक साती है, पश्चिम मंगाल में पुरूलिया के स्रिपति टूडूजी टूडूजी पुरूलिया की सिद्धो कानो बिर्शा उनिवर्सिटी में संथाली भाषा की प्रफसर है उन्होंने संथाली समाज के लिए उनकी अपनी ओल्चिकी लिपी में देश के समिधान की कौपी तयार की है स्रिपति टूडूजी कहते हैं कि हमारा समिधान हमारे देश के हर एक नागरिक को उनके अधिकार और कर्टव्य का बोध कराता है इसलिए प्रते एक नागरिक को इससे परिचित होना जरूरी है इसलिए उन्होंने संथाली समाज के लिए उनकी अपनी लिपी में सम्विधान की कौपी तैयार करके भेट सोगात के रूप में दी हैं। पर भी जानकारी मिलेगी। यहां आपको खान-पान, कला, संस्कृति, परियतन समय ऐसे कई विश्व पर एक्टिविटीज के बारे में पता चलेगा। आप इन एक्टिविटीज में हिस्सा भी ले सकते हैं। इसे आपको अपने देश के बारे में जानकारी भी मिलेगी। और आप देश की विविदता को मैसूस भी करेंगे। मेरे प्यारे देश्वाश्यों, इस समय हमारे देश में उत्राखन के चार धाम की पवित्र यात्रा चल रही है। चार धाम और खासकर केदारनात में हर दिन हजारों के संख्या में सरद्धालू वहां पहुँच रहे हैं। लोग अपनी चार धाम यात्रा के सुखत अनुभव शेर कर रहे हैं। लेकिन मैंने ये भी देखा कि स्रद्धालू केदारनात में कुछ यात्रियों अद्वारा फैलाई जा रही। गंदगी की वजह से बहुत दुखी भी है। सोशल मीडिया पर भी कई लोगों ने अपनी बात रखी है। हम पवित्र यात्रा में जाएं और वहां गंदगी का धेर हो ये ठीक नहीं। लेकिन साथियों इन सिकायतों के बीच कई अच्छी तस्विरे भी देखने को मिल रही हैं। जहां स्रद्धा है वहां स्रजन और सकारात्मक्ता भी है। कई स्रद्धालू ऐसे भी हैं जो बाबा केदार के धाम में दर्सन पुजन के साथ साथ स्वच्छता की साधना भी कर रहे हैं। कोई अपने ठहरने के स्थान के पास सफाई कर रहा है, तो कोई यात्रा मार से कुडा कजरा साप कर रहा है, स्वच्छ भारत अभ्यान की टीम के साथ मिलकर कई संस्ताय और स्वायम से भी संग्रण भी वहां काम कर रहे हैं। साथियों, हमारे हाँ जैसे तीर्थी यात्रा का महत्व होता है, बैसे ही तीर्थ सेवा का भी महत्व बताया गया है, और मैं तो ये भी कहूंगा, तीर्थ सेवा के मिनार तीर्थी यात्रा भी अधुरी है, देव भुमी उत्राखन मैंसे कितने ही लोग हैं, जो स्वच्छता और सेवा की इस साधना में लगे हुए हैं। रूदर प्रयाक के रहने वाले स्रिमान मनोज बेंजवाल जी से भी आपको बहुत प्रेणा मिलेगी। मनोज जी ने पिछले 25 वर्सों से परियावरण की देखरे का बिड़ा उठा रखा है। वो स्वच्छता की मुहिम चलाने के साथ ही पवित्र स्थलों को प्लाष्टिक मुक्त करने में भी जूटे रहते हैं। वहीं गुप्त काशी में रहने वाले सुरेंदर बगवाली जी ने भी स्वच्छता को अपना जीवन मंत्र बना लिया है। वो गुप्त काशी में नियमित रुप से सफाई कारकम चलाते हैं और मुझे पता चला है किसे अभ्यान का ना भी उन्होंने मन की बात रख लिया है। ऐसे ही देवर गाउं की चमपादेवी जी पिछले तीन सांसे अपने गाउं की महलाओं को कूडा प्रभंदन यानि वेस्ट मनेजमेंट सिखा रही है। चमपाजी ने सैकड़ो पेड़ भी लगाये हैं और उन्होंने अपने परिसम से एक हरा भरा बन तयार कर दिया है। साथियों ऐसे ही लोगों के प्रहासों से देवभुमी और तिर्थों की वो देविय अनुभुती बनी हुई हैं जैसे अनुभव करने के लिए हम बहां जाते हैं। इस देवत्रव और आध्ध्मिक्ता को बनाए रखने की जिम्मेदारी हमारी भी तो हैं। अभी हमारे देश में चारधाम यात्रा के साथ साथ आने वाले समय में। अमरनात यात्रा, पंधरपुर यात्रा जगनात यात्रा जैसी कई यात्राएं होगी। सावन मास पर दो शायद हर गाउं में कोईन कोई मेला लगता है साथियों हम जहां कहीं भी जाए इन तीर्थक्षेत्रों की गरिमया बनी रहें सुचीता साफसफाई एक पवित्र भातावरण हमें इसे कभी नहीं बूलना है उसे जरूर बनाए रखें और इसलिए जरूरी है कि हम स्वच्चता के संकल्प को याद रखें कुछ दिन बाद थी पांच जून को विश्व परियावरण दीजवस के रूप में मनाता है परियावरण को लेकर हमें अपने आसपास की सकारत पर भ्यान चलानी चाहिए और ये निरंतर करने वाला काम है आप इस बार सब को सा मेरे प्यारे देश्वासियों अगले महिने 21 जून को हम आठवां अंतराष्टिय योग दिवस मनाने वाले हैं इस बार योग दिवस की थीम है योगा फर हमेनेटी मैं आप सभी से योग दिवस को बहुत ही उत्सा के साथ मनाने का आग्रह करूंगा हां करोना से जुड़ी साथानिया भी बरते वैसे अब तो पूरी दुनिया में को ना को लेकर हालत पहले से कुछ बहतर लग रहे हैं अधिक से अधिक वैक्षिनेशन कवरेज की वज़़से अब लोग पहले से कहीं ज्यादा भाहर भी निकल रहे हैं इसलिए पूरी दुनिया में योग दिवस को लेकर काफी तैयारियां भी देखने को मिल रही है कोरोना महामारी ने हम सभी को ये ऐसास भी कराया है कि हमारे जीवन में स्वास्थ का कितना अधिक भात्व है और योग इसमें कितना बड़ा माध्यम है लोगे महसूस कर रहे हैं कि योग से फिजिकल स्पिरिचल और इंट्र बढ़ावा मिलता है विश्व के टॉप बिजनेस परसंद से लेकर फिल्म और स्पोर्ट्स परसनलिटिस तक स्टूडेंट से लेकर सामान्य मानवी तक सभी योग को अपने जीवन का अभिन्न अंग बना रहे हैं मुझे पूरा विश्वास है कि दुनिया भर में योग की बढ़ती लोगप्रियता को देखकर आप सभी को बहुत अच्छा लगता होगा साथियों इस बार देश विदेश में योग दिवस पर होने वाले कुछ बेहत इनोवेटिव उधारों के बारे में मुझे जानकारी मिली है इन्हीं में से एक है गार्डियन रिंग एक बड़ आनि सूरज जैसे जैसे यात्रा करेगा धर्ति के अलग-अलग हिस्सों से हम योग के जरिये उसका स्वागत करेंगे अलग-अलग देशों में इन्डियन मिशन्स वहां के लोकल टाइम के मुताबिक सूर्योदय के समय योग कारिकम आयोजित करेंगे एक देश के बाद दूसरे देश से कारिकम शुरू होगा पूरव से पस्चिम तक निरंतर यात्रा चलती रहेगी फिर ऐसे ही यागे बढ़ता रहेगा इन कारिकमों की स्ट्रीमिंग भी इसी तरह एक के बाद एक जुड़ती जाएगी यानि ये एक तरह का रिले योगा स् से जरूर देखिएगा साथियों हमारे देश में इस बार अमरित महोत्सव को ध्यान में रखते हुए देश के 75 प्रमुक स्थानों पर भी अंतराष्टिय योग दिवस का आयोजन होगा इस अवसर पर कही संगठन और देश्वासी ने अपने अपने स्तर पर अपने अपने क्षेत्र की खास जगाओं पर कुछ न कुछ इनोवेटिव करने की तैयारी कर रहे हैं मैं आपसे भी यह आग्रह करूंगा इस बार योग दिवस मनाने के लिए आप अपने शहर कस्बे या गाओं की किसी ऐसी जगह चुने जो सबसे खास हो यह जगह कोई प्राचिन मंदी और परियतन केद्र हो सकता है या फिर किसी प्रसिद्ध नदी जीन या तालाव का खिनारा भी हो सकता है इससे योग के साथ साथ आपके छेत्र की पहचान भी बढ़ेगी और परियतन को भी बढ़ावा मिलेगा इस समय योग दिवस को लेकर 100 डे काउंट डाउन भी जारी ह या यूं कहें कि नीजी और सामाजिक प्रयासों से जुड़े कारकम तीन महने पहले ही शुरू हो चुके हैं जैसा कि दिल्ली में सौवे दिन और पिचतर्वे दिन के काउंट डाउन प्रोग्रेम होई हैं वहीं असम के सिवसागर में 50 वे और हैदराबाद में 25 काउंट ड या शुरू कर दीजिए ज्यादा से ज्यादा लोगों से मिढ़िए हर किसी को योग दिवस के कारकम में जुड़ने के लिए आग्रह कीजिए प्रेलित कीजिए मुझे पूरा भरोसा है कि आप सभी योग दिवस में बढ़ चटकर हिस्ता लेंगे साथ ही योग को अपने द के बीच मुझे कुछ शांदार सक्षियतों से मिलने का मोखा मिला मैं मन की बात मैं आपसे उनके बारे में चर्चा करना चाहता हूं वे लोग है तो जापान के लेकिन भारत के प्रती इनमें गजबकन लगाव और प्रेम है इनमें से एक हिरोशी कोई केजी जो एक जाने मा आर्ट डिरेक्टर है आपको यह जानकर बहुत ही खुशी होगी कि इन्होंने महाभारत प्रोजेक को डायरेक किया है इस प्रोजेक के शुरुआत कमबोडिया में हुई थी और पिछले नव सालों से यह निरंतर जारी है हिरोशी कोई के जी हर काम बहुत ही अलग तरीके से करते हैं वे हर साल एशिया के किसी देश की yaतरा करते हैं और वहाँ लोकल आर्टिस्ट और मिजिशन्स के साथ महा भारत के कुछ हिस्सों को प्रोड्यूस करते इस प्रोजेक्ट के माध्यम से उन्होंने इंडिया, कमबोडिया और इंडोनेशिया सही नव देशों में प्रोडक्शन किये हैं और स्टेज परफॉर्मंस भी दी है। हिरोसी कोई के जी उन कलाकारों को एक साथ लाते हैं जिनका क्लासिकल और ट्रेडिस्टन एशियन परफॉर्मिंग आर्ट में डायवर्स बैक्ग्राउंड रहा है। इस वज़े से उनके काम में विविद रंग देखने को मिलते हैं। इंडोनेशिया, थाइलेंड, मलेशिया और जापान के परफॉर्मर्स जावा नूत्य, बाली नूत्य, थाई नूत्य के जरिये इसे और आकरशक बना देते हैं। खास बात ये हैं कि इसमा प्रतेक परफॉर्मर अपनी ही मात्रु भाशा में बोलता है और कोरियोग्राफी बहुती खुबसूरती से इस विविदता को प्रदर्शित करती हैं। और मुजिक की डाइवर्सिटी इस प्रोडक्शन को और जिवन बना देती हैं। उनका उदेश इस बात को सामने लाना है कि हमारे समाज में डाइवर्सिटी और को एक्जिस्टन्स का क्या महत्व हैं और शांति का रूप वास्तों में कैसा होना चाहिए। इनके अलावा में जपान में जिन अन्य दो लोगों से मिला वे हैं आच्सुसी माच्सुओ जी और केंजी योशी जी ये दोनों ही टैम प्रोडक्शन कमपनी से जुड़े हैं। इस कमपनी का समन रामायन की उस जापानिस एनिमेशन फिल्म से हैं जो 1993 में रिलीज हुई थी। ये प्रोजेक जपान के बहुती मशूर फिल्म डारेक्टर यूगो साकोजी से जुड़ा हुआ था। करिब 40 साल पहले 1983 में उन्हें पहली बार रामायन के बारे में पता चला था। रामायन उनके रदे को छूग गई। जिसके बाद उन्होंने इस पर गहराई से रिसर्च शुरू कर दी। इतना ही नहीं उन्होंने जापानी भाषा में रामायन के दस वर्जन्स बढ़ डाले और वो इतने पर ही नहीं रुके वे इसे एनिमेशन भी उतरना चाहते थे। इसमें इंडियन एनिमेटर्स ने भी उनकी काफी मदद की। उन्हें फिल्म में दिखाये गए भारतीय रित्रिवाजों और परमपरों के बारे में गाईड किया गया। उन्हें बताया गया कि भारत में लोग धोती कैसे पहनते हैं, साड़ी कैसे पहते हैं, बाल कैसे बनाते हैं, बच्चे परिवार के अंदर एक दुसरे का मान सम्मान कैसे करते हैं, आश्रिवार की प्रमपरा क्या होती हैं, प्राता उठ करके अपने घर के जो सीनियर है उनको प्रणाम करना, उनके आश्रिवार लेना, इस सारी बाते हैं, अब 30 सालों के बाद यह एनिमेशन फिल्म फिर से 4K में रीमास्टर की जा रही है, इस प्रोजेक के जल्द ही पुरा होने के संभावना है, हमसे हजारों किलोमेटर दूर जपान में बैठे लोग, जो ना हमार परंपराओं के बारे में उतना जानते हैं, उनका हमारी संस्कृति के लिए समर्पन, ये स्रद्धा, ये आदर, बहुती प्रसौंसनी है, कौन हिंदुस्तानी इस पर गर्व नहीं करेगा, मेरे प्यारे देश वास्चियो, स्वश से उपर उठकर समाज की सेवा का मंत्र, सेल्फ ओर सुसाइटी का मंत्र हमारे संसकारों का हिस्सा है, हमारे देश में अन गिनत लोग इस मंत्र को अपना जीवन दे बनाय हुए है, मुझे आंत प्रदेश में मर्कापुरं में रहने कि रामभुपान रेडी जी ने रेटार्मेंट के बाद मिलने वाली अपनी सारी कमाई बेटियों की सिख्षा के लिए दान कर दी हैं। से इस गाउं में मीठे पानी की किलत थी। इस बीच गाउं के एक किसान कुमर्सी को गाउं से 6-7 किलोमेटर दूर अपने खेत में मीठा पानी मिल गया। यह उनके लिए बहुत खुशी की बात थी। उन्होंने सोचा क्योंने इस पानी से बाकी सभी गाउं वाच्चों के भ कुछ समय बाद कुमर सी के छोटे भाई शाम सी सेना से रेटायर होकर गाउं आये तो उन्हें ये बात पता चली उन्होंने रेटायरमेंट पर मिली अपनी सारी धनरासी इस काम के लिए सौप दी और खेट से गाउं तक पाइपलाइन बिछा कर गाउं वालों के लिए मिठा पानी पहुचाया अगर लगन हो अपने कर्तव्यों के प्रती गंबीरता हो तो एक व्यक्ति भी कैसे पूरे समाज का भविश्व बदल सकता है ये प्रयास इसकी बड़ी प्रेना है हम कर्तव विपत पर चलते हुए ही समाज को ससक्त कर सकते हैं देश को ससक्त कर सकते हैं आज हादी के इस अमरित महुत्सों में यही हमारा संकल्ग होना चाहिए और यही हमारी साधना भी होनी चाहिए और जिसका एक ही मार्ग है कर्तव्या कर्तव्या और कर्तव्या मेरे प्यारे देश वांचियों आज मन की बात में हमने समाज से जुड़े कई महत्वपुन विश्यों पर चर्चा की आप सब अलग-अलग विश्यों से जुड़े महत्वपुन सुजाव मुझे बेचते हैं और उनी के आधार पर हमारी चर्चा आगे बढ़ती है मन की बात के अगले संसकरान के लिए अपने सुजाव भेजना भी मत भूलिएगा इस समय आज हाजी के अमरत महत्व से जुड़े जो कारकम चल रहे हैं जिन आयोजन में आप सामिन हो रहे हैं उनके बारे में भी मुझे जुरूर बताईए नमो एप और माय गौपर मुझे आपके सुजाव का इंतजार रहेगा अगली बार हम एक बार फिर मिलेंगे फिर से देश वास्यों से जुड़े ऐसे ही विश्यों पर बाते करेंगे आप अपना ख्याल रखिए और अपने आसपास सभी जीव जन्तों का भी ख्याल रखिए गर्मियों के इस मौसम में आप पसू पक्षियों के लिए खाना पानी देने का अपना मानवी दाईक पर भी निभाते रहें यह जरूर याद रखिएगा लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत देए